देखिए बेटा, क्या कहता है अम्ल और क्षार की ब्रांस्टेड लॉरी संकल्पना? क्या बताती है? अम्लों व क्षारों की यह परिभाषा डेनिश रसायन कौन से थे? जोहान्स ब्रांस्टेड और अंग्रेज़ी रसायन कौन से थे? एम लॉरी ने दी। ब्रांस्टेड लॉरी के अनुसार यह अपन को याद रखना है कि अम्ल प्रोटॉन दाता होते हैं मतलब कि जो प्रोटॉन का दान करते हैं मतलब जो H प्लस आयन देते हैं, वो तो क्या कहलाएँगे? क्या कहलाएँगे? अम्ल कहलाएँगे। और जो H प्लस आयन या प्रोटॉन को ग्रहण करते हैं, क्या कहलाएँगे वो? क्षार कहलाते हैं। तो ये लाइन याद रखनी है कि अम्ल प्रोटॉन दाता होते हैं तथा क्षार प्रोटॉन ग्राही होते हैं। आ गई समझ में? और इसके साथ ही यहाँ उन्होंने संयुग्मी अम्ल और संयुग्मी क्षार को की अवधारणा भी दी। किसने दी? ब्रांस्टेड लॉरी ने। अब अपन समझेंगे, देखिए बेटे, संयुग्मी अम्ल और संयुग्मी क्षारक क्या होते हैं। अब देखिए जैसे ये रहा यहाँ पर H A H A H क्या है बेटा यहाँ पर? प्रोटॉन बोलेंगे हम, हाइड्रोजन ही है, हाइड्रोजन आयन को ही प्रोटॉन कहा जाता है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, H A H A plus B base आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है ना, और ए क्या आ जाएगा, अब देखिए ये हो गया ना यहाँ पर, तो ये तो क्या हो जाएगा अम्ल, और ये क्या हो जाएगा क्षार आ जाएगा, ठीक है बेटा। ये एरो की लगा दिया मैंने, है ना। तो देखिए एच ए, एच ए जब टूटेगा तो एच प्लस और ए माइनस और बी प्लस तो है ये। अब ये जब एच प्लस आयन है तो जिसके पास एच है वो तो क्या कहलाएगा अम्ल, हमने पहले भी बात कर ली थी, और इसे ही प्रोटॉन कहा गया, तो ये अम्ल और ये क्षार। अब ये देखिए जब H प्लस आयन दे देगा तो ये तो दे रहा है, तो ये तो अम्ल हो जाएगा, और ग्रहण कौन कर रहा है, कौन ले रहा है, एच बी ले रहा है ना, देखो देखो बी ले रहा है ना यहाँ पर, ये देखो बी ले रहा है यहाँ पर, ठीक है ना। तो अब ये ले रहा है तो ये क्या कहलाएगा, यही तो ले रहा है ना, तो ये क्या कहलाएगा क्षारक, क्या कहलाएगा क्षारक। अब देखिए जो पहले अम्ल था वो देने के बाद क्या बन जाएगा, संयुग्मी क्षार बन जाएगा। क्या बन जाएगा बेटा, संयुग्मी क्षार। और जो पहले क्षारक था वो देने के, ग्रहण करने के बाद, हाइड्रोजन आयन को ग्रहण करने के बाद क्षार क्या बन जाएगा, अम्ल बन जाएगा। और उस, उस अम्ल को क्या नाम देंगे हम, संयुग्मी अम्ल। आ गई समझ में, ठीक है ना। इस चीज का ध्यान रखना है आपको कि जो पहले अम्ल था वो क्या हो जाएगा क्षार, और जो पहले क्षारक था वो क्या हो जाएगा अम्ल हो जाएगा। बस उसके सामने क्या शब्द जुड़ जाएगा, संयुग्मी जुड़ जाएगा। आगे समझ में, देखिए ये बता रखा है यहाँ पर इस तरीके से। अब देखिए एक नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे यहाँ पर दिया हुआ है देखो बेटा, ये दे रखा है H2O किससे रिएक्शन कर रहा है? NH3 ammonia से रिएक्शन कर रहा है और क्या बनाना है? अमोनियम और OH माइनस आयन बनाना। अब देखिए ये कैसे, देखिए ये तो ले रहा है ना NH3 तो क्या कर रहा है? प्रोटॉन ले रहा है, किससे? हाइड्रोजन से ले रहा है और ये इससे ले रहा है ना H2O जल के अणु से ले रहा है ना। अब कैसे ले रहा है ये देखते हैं अपन। अब देखिए बेटा, जैसे यहाँ पर क्या है? H2O है, क्या है यहाँ पर ये? H2O है, ये क्या है? NH3 है। तो H2O कैसे टूटेगा? H plus और OH माइनस आयन में टूट जाएगा बेटा, इसी तरह टूटेगा ना देखो, और NH3 तो टूटेगा है ही नहीं। तो जब ये H plus ion किससे रिएक्शन करेगा? NH3 से जुड़ जाएगा, तो क्या बना लेगा? NH4। देखो बना लिया NH4। तो इसने तो क्या करा? H plus ion दिया, और जो H plus ion देते हैं या प्रोटॉन देते हैं वो तो क्या कहलाएंगे? अम्ल, और NH3 क्या कहलाएंगे? बेस। ठीक है बेटा, तो ये क्या हो जाएगा? NH plus four ion. अब ये क्या कहलाएगा? देखिए ये तो क्या था? एसिड है ना, एसिड था ना, और ये क्या था? बेस। अब ये क्या कहलाएगा? कॉन्जुगेट, मतलब संयुग्मी अम्ल, और ये क्या कहलाएगा? संयुग्मी क्षार कहलाएगा। ठीक है, आगे समझ में बेटा।